गुड मॉर्निंग मेरे डियर फ्रेंड्स। आप लोगों ने मुझे एक क्वेश्चन पूछा आरपीएससी का, RPSC 1 Grade का, वो ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा करघे का एक भाग है जिसके बीच में एक छेद या आंख वाला तार होता है जिसके माध्यम से ताना का सूत पिरोया जाता है। सब बच्चों ने हार्नेस लिखा होगा, 100%। हार्नेस करघे का भाग है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका कठिन क्वेश्चन में आता है, डेप्थ में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो हार्नेस के बीच में एक तार होता है और तार के बीच में जो छेद होता है जिससे ताने के धागे पिरोए जाते हैं, इसको हम हिल्ड शैफ्ट बोलते हैं। हार्नेस का ही पार्ट है ये, हार्नेस का ही जो हार्नेस में बहुत सारे रहते हैं ना तार लगे हुए, कम से कम दो तार तो रहता ही है। और जितनी आप डिजाइन अच्छा बनाना चाहते हैं, जितनी सुंदर डिजाइन बनाना चाहते हैं, उसमें उतने ही हिल्ड शैफ्ट की संख्या ज़्यादा होती है। तो हर एक छेद में जितने छेद हैं सब में ताने के, ताने के धागे पिरोए जाते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका हिल्ड शैफ्ट ही होगा, कि हार्नेस भी है, अगर हिल्ड शैफ्ट नहीं रहता तो करेक्ट आंसर आपका हार्नेस ही होता। हार्नेस उसका पार्ट है, है ना, करघे का मुख्य पार्ट में आपका शटल भी है, हार्नेस भी है, रीड भी है जिसको कंघी बोलते हो, है ना। हार्नेस में ही ये जो मैंने आपको बताई उसी का हिडल शाफ्ट है। आप कहोगे दूर दूर से नहीं पढ़े हैं, तो जो छेद है जिसको हेडल बोलते हैं हम लोग, है ना, छेदर को, छेद को हेडल बोलते हैं, और एक जिसमें एक तार को हम हिडल शाफ्ट बोलते हैं। समझ के बात? तो करेक्ट आंसर आपका हिडल शाफ्ट ही होगा, इसमें कंफ्यूज होने वाली जैसी कोई बात नहीं है। तो अब आप लोग देख लेना, और अगर आपको लगता है कि इसमें हम हार्नेस के ऊपर हम कंप्लेंट कर सकते हैं तो आप कर भी सकते हो, क्योंकि हेडल शाफ्ट कोई करघे का पार्ट नहीं है, हार्नेस का ही एक पार्ट है। हार्नेस को जब डिटेल्स में पढ़ोगे ना तो उसमें एक पार्ट, उसी का एक जो एक तार का के बीच का एक छेद जो है जिसमें धागा पिरो जाता है उसको हिडल, हम हिडल शाफ्ट बोलते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई? तो चलिए मैं अपने वीडियो का ही विराम देती हूँ, फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। ठीक है, ओके बाय।